आपने अपना कभी ना कभी blood test तो ज़रूर कराया होगा। blood test यानी जो खून की जांच होती है डॉक्टर्स द्वारा लिखी जाती है, तो रिपोर्ट कुछ इस तरह की आती है, complete blood count यानी cbc. cbc एक ऐसा blood test है जो सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा। जब भी हम जाते हैं तो मोस्ट कॉमनली अगर test प्रिस्क्राइब है तो वो है cbc. cbc की रिपोर्ट अगर आपके पास आती है तो वो कुछ इस तरह से होती है, उसमें हीमोग्लोबिन होता है, एक आरबीसी काउंट होता है, एक blood इंडिसेस होता है, उसमें पीसीवी, एमसीवी, एमसीएच ये सारे पैरामीटर्स लगे होते हैं। उसके अलावा डिफरेंशियल डब्ल्यूबीसी काउंट होता है, प्लेटलेट काउंट होता है, साथ में एक कॉलम होता है रिज़ल्ट का, तो उसमें उसकी रिज़ल्ट वैल्यूज़ दिखाई गई होती है। उसके साथ में एक कॉलम होता है रेफरेंस वैल्यू का, उसमें जो नॉर्मल रेंज है वो दिखाई गई होती है। फिर उसकी यूनिट्स होती है, किस यूनिट्स में ये test मेज़र किए गए हैं। तो हम इन सबको देखते हैं और कोशिश करते हैं कि देखने की इसमें क्या है। हम सब लोग जानने की एक क्यूरियोसिटी होती है, हम लोग जानना चाहते हैं। तो आज हम इसी बारे में बात कर रहे हैं कि ये सब जो पैरामीटर्स दिए गए हैं, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन तो ज़्यादातर हमें लोग, हम लोग जानते ही हैं कि हीमोग्लोबिन अगर कम हो जाता है तो वीकनेस हो जाती है। उसके अलावा blood इंडिसेस हैं, डब्ल्यूबीसी काउंट है, तो ये सब क्या होते हैं इसी के बारे में हम आज देखते हैं। तो रिपोर्ट्स कुछ अलग-अलग लैब्स की थोड़ा सा डिफरेंस ये होता है कि कईयों में रिजल्ट्स के बाद यूनिट्स दे रखी होती हैं, उसके बाद बायो रेफरेंस वैल्यूज़ दे रखी होती हैं, कुछ में बायो रेफरेंस वैल्यूज़ पहले दे रखी हुई, जैसा कि पहली वाली रिपोर्ट में हमने देखा। तो आइए हम इन्हीं के बारे में बात करते हैं। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट जो test है cbc है। cbc के अलावा और भी test होते हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे cbc की। cbc यानी complete blood count. इस complete blood count को हम लोग एफबीसी भी कहते हैं, यानी फुल blood काउंट। यानी जो blood के अंदर जो सेल्स है ना, blood जो है हमारा दो चीज़ों से मिलके बना हुआ, एक तो प्लाज्मा पार्ट होता है और एक सेलुलर पार्ट होता है। जो सेलुलर पार्ट होता है उसके जो नंबर्स को हम काउंट करते हैं उन्हीं, इसीलिए इसका नाम पड़ा है complete blood count. हीमोग्राम वो होता है जिसमें cbc प्लस साथ में ईएसआर इसके जोड़ दिया जाता है। ईएसआर के test की भी रिपोर्ट आपको मिलती है। उसके अलावा cbc के साथ एक पेरिफेरल स्मीयर होता है। इंटरनेशनल काउंसिल फॉर हेमेटोलॉजी ये कहती है कि जब भी cbc किया जाए तो उसके साथ पेरिफेरल स्मीयर भी उसके बारे में कमेंट किया जाए, उसकी रिपोर्ट दी जाए। ये पेरिफेरल स्मीयर क्या होता है कि blood की एक ड्रॉप लेके स्लाइड पे लगा के उसको माइक्रोस्कोप के अंदर डायरेक्टली ऑब्जर्व किया जाता है पैथोलॉजिस्ट के द्वारा, और वो उस सेल की जो मॉर्फोलॉजी होती है, सेल का शेप, सेल का साइज़, इन सब के बारे में जो कमेंट्स लिखता है वो पेरिफेरल स्मीयर में आता है। कई बार जो पैरासाइट्स होते हैं जैसे मलेरिया के पैरासाइट्स, वो भी पेरिफेरल स्मीयर में ही दिखते हैं। तो cbc की जैसे हमने बात की, सैंपल की बात करें तो सैंपल हम वैसे तो कभी भी दे सकते हैं, बट अगर मॉर्निंग सैंपल हम देते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि blood के जो सेल्स हैं थोड़ा बहुत डे टू डे बहुत माइन्यूट सा वेरिएशन होता है। तो अगर और भी test लिखे गए हैं तो उनके साथ में ही हम cbc का भी सैंपल मॉर्निंग में दे देते हैं। तो cbc में क्या होता है, cbc में जो तीन टाइप के ब्लड सेल्स होते हैं जो हमारे प्लाज्मा के अंदर सस्पेंडेड होते हैं उसको काउंट किया जाता है। तो ये तीन टाइप के ब्लड सेल्स कौन से हैं? पहला रेड ब्लड सेल यानी रेड ब्लड कार्पुसल्स अगर medical टर्म में कहें। दूसरा है वाइट ब्लड सेल और तीसरा है प्लेटलेट्स और इसके अलावा जो प्लाज्मा जो लिक्विड पार्ट है जिसके अंदर ये सेल्स सस्पेंडेड हैं। तो इन्हीं की बात करते हैं। तो सबसे पहला जो आपको दि-, दिखता है रिपोर्ट में वो होता है हीमोग्लोबिन। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं हीमोग्लोबिन, इसकी जो है रिजल्ट वैल्यू 12.5 दे रखी है और इसकी रेफरेंस वैल्यू दे रखी है 13 से लेके 17 यूनिट दे रखी है ग्राम पर डेसीलीटर। तो इसमें क्या है, तो हीमोग्लोबिन क्या होता है, हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन होता है जो कि रेड ब्लड सेल के अंदर पाया जाता है। रेड ब्लड सेल का जो रेड कलरेशन होती है ये इस हीमोग्लोबिन की वजह से होती है। नॉर्मल वैल्यू की बात की जाए तो हीमोग्लोबिन कितना होना चाहिए, नॉर्मल मेल्स और फीमेल्स में अलग-अलग होता है। मेल्स के अंदर अगर बात करें तो ये 14 से 18 ग्राम पर डेसीलीटर और फीमेल्स की अगर बात करें तो 12 से लेके 16 ग्राम पर डेसीलीटर होता है। तो इस रेंज के अगर आपका हीमोग्लोबिन है तो आप नॉर्मल रेंज में हैं। ये बढ़ा हुआ कब होता है? फिजियोलॉजिकली, जैसे कुछ लोग ऊंचाइयों पे रहते हैं, पहाड़ों पे रहते हैं, वहाँ पे जहाँ पे ऑक्सीजन की कमी होती है, ऐसे लोगों में नॉर्मली जो हीमोग्लोबिन का अमाउंट है, वैल्यू है, थोड़ी सी बढ़ी हुई होती है और ये बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें कोई बीमारी वाली बात नहीं है। अगर बीमारियों की तकलीफ़ की बात करें तो उसमें फेफड़े से रिलेटेड डिजीज़ है, जैसे सीओपीडी है जिसमें ऑक्सीजन की सप्लाई बॉडी में थोड़ा सा हैम्पर होती है, उसमें बढ़ा हुआ होता है, हार्ट फेलियर में बढ़ा होता है। और अगर हीमोग्लोबिन कम होने की बात की तो सबसे कॉमन अनीमिया, वो भी आयरन डेफिशिएंसी अनीमिया, जिसमें जो एक हमारे पौष्टिक आहार में आयरन की कमी होती है उसकी वजह से हीमोग्लोबिन कम आता है। उसके अलावा और कारणों की बात करें तो ब्लड लॉस है, किसी भी तरह से जो शरीर से ब्लड लॉस हो गया, खून बह गया है, जैसे एक्सीडेंट्स में एकदम से 1-2 लीटर खून बह जाए तो हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, या क्रॉनिकली थोड़ा-थोड़ा करके ब्लड लॉस हो रहा है, जैसे पेट में कीड़े हैं। फीमेल्स में जिनका मेंस्ट्रुअल पीरियड बहुत हैवी चलता है, बार मंथली जो ब्लड लॉस ज़्यादा होता है और जो उसका इंटेक आयरन का कम होता है, तो ऐसे में भी हीमोग्लोबिन की वैल्यू कम आती है। और इनके अगर treatment की बात करें तो treatment डिपेंड करता है कि एनीमिया किस टाइप का है। अगर सबसे कॉमन आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है तो इसमें आयरन की मात्रा हमारे आहार में, हमारे डाइट में आयरन की मात्रा बढ़ाने से ये तकलीफ़ ठीक हो जाती है, हीमोग्लोबिन का जो लेवल होता है नॉर्मलाइज हो जाता है। तो बाकी और अनीमिया की बात करें, दूसरे टाइप के अनीमिया है तो डिपेंड करता है कि अनीमिया का मेन कारण क्या है, उस कारण को ठीक करें तो ही, तो हीमोग्लोबिन जो है नॉर्मल लेवल पे आ जाएगा।
इसके बाद हम आगे चलें, अगला जो पैरामीटर आता है वो होता है आरबीसी काउंट, यानी रेड ब्लड सेल का काउंट। इसमें आप देख रहे हैं ये हीमोग्लोबिन, आरबीसी काउंट और ये ब्लड इंडिसेस, ये सब रेड ब्लड सेल के पैरामीटर्स हैं। तो अभी हम रेड ब्लड सेल वाले में ही हैं। आरबीसी काउंट यानी रेड ब्लड सेल का काउंट पर मिलीमीटर क्यूब कितना होता है। आरबीसी को मेडिकली एरिथ्रोसाइट भी कहते हैं और आरबीसी अगर हम काउंट करें तो इनका नॉर्मल वैल्यू आती है 3.8 से 4.8, या यूँ कहें कि 3.8 से 5 मिलियन पर क्यूबिक एमएम। एक इतने वॉल्यूम में, एक क्यूबिक एमएम में इतना रेड ब्लड सेल होना चाहिए। बढ़ी हुई मात्रा कम मिलती है कई बार फिजियोलॉजिकली, जैसे ऊंचाइयों पर रहने वाले लोग, पहाड़ों पर रहने वाले लोग। और तकलीफ़ की बात करें तो डिहाइड्रेशन, अगर प्लाज्मा लीकेज हो गया है या फिर उल्टी दस्त हो रही है जिसमें पानी की शरीर में कमी हो गई है, उस केस में आरबीसी काउंट्स ट्रांजिएंटली बढ़ा हुआ हो सकता है। इसके अलावा फेफड़े से रिलेटेड डिजीज़ हैं, लंग डिजीज़, स्मोकर्स में आरबीसी काउंट बढ़ा हुआ होता है। ड्रग मिसयूज़, जैसे स्टेरॉइड्स का मिसयूज़ हो रहा है, लोग स्टेरॉइड्स ले रहे हैं, उस केस में भी आरबीसी काउंट बढ़े होते हैं। और दूसरा है कैंसर, अगर कोई भी कैंसर होगा, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होगी किसी भी सेल्स की, तो वो आरबीसी काउंट को बढ़ा सकता है। अगर कम होने की बात करें तो आरबीसी काउंट कम कहाँ होता है? अनीमिया में, जहाँ पे आयरन की कमी है हमारे आहार में। ब्लड लॉस हो जाए, किसी वजह से खून बह जाए, क्रॉनिक किडनी डिजीज़ में, किडनी से रिलेटेड डिजीज़ जो कि लंबी चल रही हैं, उस केस में भी ब्लड लॉस हो गया, ये हमने देख लिया। और bone marrow failure, bone marrow यानी जो हड्डियों के बीच का जो एरिया है जहाँ की ये सारे ब्लड्स बनते हैं, उसका अगर फेलियर हो जाए, वहाँ से ये चीज़ें बननी ही बंद हो जाए, सेल्स बनने बंद हो जाए, तो पेरिफेरली हमारे जो ब्लड में है इनकी मात्रा कम हो जाएगी, तो वहाँ से भी ये कम हो सकता है। आगे एक होता है पॉलीसाइथीमिया वेरा। इसमें जो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल्स है, इनकी मात्रा बढ़ी हुई मिलती है और ये एक मैलिग्नेंट कंडीशन है, यानी कैंसरस कंडीशन है, जिसमें आरबीसी की मात्रा बढ़ी हुई दिखती है। फिर इसके हम आगे आए तो ब्लड इंडिसेस की बात करें तो ब्लड इंडिसेस में जो है पीसीवी यानी पैक्ड सेल वॉल्यूम। ये पैक्ड सेल वॉल्यूम क्या होता है? ये हीमेटोक्रिट के पैरेलल होता है। हमारा जो ब्लड है, खून जो है, उसमें जो सेल्स हैं और एक प्लाज्मा लेवल है लिक्विड, जिसमें ये सारे सेल्स सस्पेंडेड हैं। अगर एक टेस्ट ट्यूब में ये डाल के रख दिया जाए खून को, तो जो ब्लड सेल्स हैं, सेलुलर एलिमेंट्स हैं, वो नीचे बैठ जाएंगे और ऊपर जो रह जाएगा वो है प्लाज्मा।
जो नीचे सेल्स रह रह गए हैं, इनका कितना परसेंटेज है टोटली, इसी को मेज़र करता है पैक्ड सेल वॉल्यूम, इसी को कहते हैं। नॉर्मल वैल्यू 36 से 46 परसेंटेज, यानी ये जो रेड सेल्स हैं ये 36 से 46 परसेंट नॉर्मल वैल्यू है। बढ़ कब जाते हैं? पैक्ड पैक्ड सेल वॉल्यूम बढ़ता कब है? डिहाइड्रेशन में, पॉलीसाइथीमिया जिसमें आरबीसी का नंबर बढ़ गया है, फेफड़े से रिलेटेड डिजीज़ यानी लंग डिजीजेज में, या प्लाज्मा लीकेज में, जहाँ की ये जो प्लाज्मा पार्ट है ये अगर इसमें से हटा देंगे तो जाहिर सी बात है इसकी परसेंटेज बढ़ जाएगी। जैसे कि डेंगू में अक्सर देखा गया है कि प्लाज्मा लीकेज होता है और पैक्ड सेल वॉल्यूम बढ़ा हुआ आता है। कम होने की बात करें तो ये अनीमिया में, ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स में, जहाँ की अगेन ब्लड लॉस हो रहा है, तो उसमें भी कई बार प्लाज्मा लीकेज होता है और ये पैक्ड सेल वॉल्यूम बढ़ा हुआ दिखता है। तो ये हो गई बात पैक्ड सेल वॉल्यूम की। इसका अगला इंडिसेस है एमसीवी यानी मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम, यानी मीन सेल वॉल्यूम भी हम कह सकते हैं। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि जो आरबीसी है, जो red blood cell हैं, उनका एवरेज साइज़ क्या है। नॉर्मल वैल्यू है इसकी 80 से 100 फेमटोलीटर, एफएल जो यूनिट है, 80 टू 100 फेमटोलीटर ये नॉर्मल वैल्यू है। बढ़ कहाँ जाता है? अनीमिया में, खासकर पर जो परनीशियस एनीमिया है, विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशिएंसी में, फोलिक एसिड डेफिशिएंसी में, लीवर से रिलेटेड डिजीजेज में, इन सब में एमसीवी बढ़ा हुआ दिखता है। और कम होने की बात करें तो anaemia, iron deficiency anaemia, thalassaemia, ऐसी जगह पे। तो इसका treatment क्या होगा? एमसीवी का treatment एक्चुअली अकेला अकेले किसी की जो किसी भी वैल्यू की treatment नहीं होती, ये सब एक कंबाइंड जो देखा जाता है वैल्यूज़ को और उसकी कारण जो पता किया जाता है कि किस कारण से ये सारी वैल्यूज़ ऊपर नीचे हो रही है और उसी के हिसाब से जो treatment आता है। अगले वैल्यू की बात करें तो अगला है एम सी एच। एम सी एच यानी मीन कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन यानी या मीन सेल हीमोग्लोबिन। ये क्या दिखाता है? ये average haemoglobin in red blood cell के अंदर जो एवरेज हीमोग्लोबिन है ना, वो दिखाता है। नॉर्मल वैल्यू 27 से 32 picogram, PG means picogram. Values बढ़ी हुई कब आती हैं? हार्ट डिजीज़ में, फेफड़े से रिलेटेड डिजीज़ में, किडनी से रिलेटेड डिजीज़ में, इन सब में एमसीएच बढ़ा हुआ आता है। और कम होने की बात करें तो ये एनीमिया में, खासकर आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, लीवर से रिलेटेड डिजीज़, इन सब में इनकी वैल्यू कम हो सकती है। ये एमसीएच है। Treatment अगेन किसी एक सिंगल पैरामीटर का treatment नहीं होगा, सब कंबाइंड वे में देखा जाएगा। और ये देखा गया कि जो एमसीवी, ये एमसीएच है और इससे पहले हमने एमसीवी की बात की थी। एमसीवी और एमसीएच दोनों साथ साथ बढ़ते हैं, दोनों साथ साथ घटते भी हैं। ये इस आ, जो चार्ट है इससे हम देख सकते हैं कि जब एमसीएच बढ़ता है तो एमसीवी भी बढ़ता है, जब एमसीवी कम होगा तो दोनों एक दूसरे के पैरेलल चलते हैं।
तो अगला पैरामीटर है M C H C. M C H C क्या होता है? मीन कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन कॉन्सेंट्रेशन। ये कॉन्सेंट्रेशन है, ये भी एम सी एच के जैसा ही है, लेकिन एम सी एच जो है वो एक सेल के अंदर बताता है और ये जो एम सी एच सी है ये एक वॉल्यूम ऑफ blood के अंदर बताएगा, इसलिए इसकी यूनिट जो है डेसीलीटर है। तो concentration of haemoglobin in a volume of red cell के वॉल्यूम में जो है बताएगा। नॉर्मल वैल्यूज 31 से 35 ग्राम पर डेसीलीटर। बढ़ा हुआ कहाँ पे होता है? Vitamin B twelve deficiency, liver disease, इसके अलावा और भी कई सारी डिजीजेज हैं जहाँ ये एम सी एच सी बढ़ा हुआ मिलता है। कम होने की बात करें तो एनीमिया, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया जो सबसे कॉमनेस्ट कॉज है जिसमें एम सी एच सी घटा हुआ दिखता है। तो इसके अलावा और भी कारण है, अभी हम उनमें डिटेल में नहीं जाएंगे। अगला जो पैरामीटर आता है रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन विड्थ। ये क्या होता है, ये क्या दिखाता है? ये जो आरबीसी है, जो red blood cell का साइज है, इनका वेरिएशन दिखाता है। सारे सेल्स एक ही साइज़ के हैं या ऊपर नीचे हो रहे हैं। अगर साइज़ ऊपर नीचे हो रही है, कुछ सेल बड़े हैं कुछ सेल छोटे हैं, तो रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन विड्थ आपकी बढ़ जाएगी। तो जैसे कारण की बात करें तो इन्फ्लेमेशन, उम्र के साथ भी रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन विड्थ बढ़ती है, कोई ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हो या न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो जैसे आयरन की कमी हो रही है या किडनी से रिलेटेड डिजीज़ हो, उन सब में भी रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन विड्थ बढ़ी हुई दिखती है। क्रॉनिक लीवर डिजीज़ हो, क्रॉनिक किडनी डिजीज़ हो, इन सब में रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ी हुई दिखती है। नॉर्मल वैल्यूज़ जो है 11.6 से 14% है और जो ये सारी तकलीफ़ें हैं इन सब में रेड सेल डिस्ट्रीब्यूशन विड्थ यानी आर डी डब्ल्यू बढ़ा हुआ दिखता है। तो ये सब जो बात हो गई हमारे रेड ब्लड सेल की। जो अगला कंपोनेंट था उसमें वाइट ब्लड सेल था। वाइट ब्लड सेल को हम मेडिकली ल्यूकोसाइट्स भी कहते हैं और ये वाइट ब्लड सेल पांच टाइप के होते हैं। आगे आने वाली स्लाइड्स में हम इनकी बात करते हैं। ये जो ल्यूकोसाइट्स होते हैं इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है कि आपको बीमारियों से बचा के रखे, आपको इन्फेक्शन से बचा के रखना, ये ल्यूकोसाइट्स का काम है। ये ल्यूकोसाइट्स हमारे शरीर के सिपाही हैं, रोगों से लड़ते हैं। तो जो सबसे पहले रिपोर्ट में आएगी वो है टीएलसी यानी टोटल ल्यूकोसाइट काउंट। जैसे हमने बोला कि ये पांच टाइप के होते हैं, इन पांचों के पांचों टाइप को जो है काउंट करेंगे और ये टोटल ल्यूकोसाइट काउंट इनको बोलते हैं। नॉर्मल वैल्यूज चार से ग्यारह हज़ार पर मिलीमीटर क्यूब यानी four to eleven thousand per M M cube, ये इनका नॉर्मल वैल्यू है। इनसे ऊपर नीचे होती है तो उसके कारण क्या होते हैं, अगर ये वैल्यूज़ बढ़ी हुई आती है तो इन्फेक्शन हो सकता है, स्ट्रेस हो सकता है, ट्रॉमा हो सकता है, कोई दवाई ले रहे हैं, कोई इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ हो सकती है जैसे रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ है, लीवर का इन्फेक्शन, हेपेटाइटिस है, कोई इन्फ्लेमेशन।
इन सब केसेस में जो टोटल ल्यूकोसाइट काउंट है वो बढ़ा हुआ दिखता है। कम कहाँ होता है? अगेन बैक्टीरियल इन्फेक्शन में कम भी हो सकता है, या कोई मेडिकेशन ले रहे हैं, कोई दवाई ले रहे हैं, कोई कीमोथेरेपी चल रही है, कोई एंटीहिस्टामिन्स ले रहे हैं, कोई इम्यूनोसप्रेसेंट ले रहे हैं, ऐसी दवाइयाँ या स्टेरॉइड्स ले रहे हैं, इन सब केसेस में भी कई बार ल्यूकोसाइट्स की वैल्यू कम दिखती है। और अगला जो कारण है बोन मैरो प्रॉब्लम। अगर बोन मैरो में ये सेल्स बन ही नहीं रहे हैं तो जाहिर सी बात है इनकी मात्रा कम दिखेगी पेरिफेरल स्मीयर्स में। तो ये हमारे ल्यूकोसाइट्स, और ये जो आप फोटो देख रहे हैं इसमें न्यूट्रोफिल, इओसिनोफिल, बेसोफिल, लिम्फोसाइट्स और ये मोनोसाइट्स, ये जो पांच टाइप के हमारे मेन हैं, ये हमारे वाइट ब्लड सेल के अलग-अलग पांचों टाइप है जो हम पांचों टाइप की बात कर रहे थे। तो neutrophil, eosinophil, basophil, lymphocyte, monocyte, ये पांच अलग-अलग टाइप के जो सेल्स हैं वाइट ब्लड सेल में, और इनका अगर इंडिविजुअल अलग-अलग परसेंटेज बताया जाए तो उसको हम डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट कहते हैं। ये अगला पैरामीटर है, तो यानी डीएलसी। तो डीएलसी में पांचों सेल्स के टाइप का अलग-अलग परसेंटेज बताएंगे। पहला है न्यूट्रोफिल्स, जिसकी नॉर्मल वैल्यू है 40 से 80 परसेंट, यानी टोटल अगर ल्यूकोसाइट्स हैं उसमें 40 से लेकर 80 परसेंट तक न्यूट्रोफिल्स होंगे। ये वैल्यू बढ़ी हुई कब दिखती है, परसेंटेज बढ़ा हुआ कब दिखता है, इन केस ऑफ इन्फ्लेमेशन या कोई इन्फेक्शन है। अगला आता है लिम्फोसाइट्स, जिसकी नॉर्मल वैल्यू है 20 टू 40 परसेंट। इनकी वैल्यू बढ़ी हुई कहाँ आती है, वायरल इन्फेक्शन में, लिम्फोमा में और ल्यूकीमिया में ये कैंसरस कंडीशन है। इन सब केसेस में लिम्फोसाइट्स बढ़े हुए दिखते हैं, क्योंकि लिम्फोसाइट्स एक क्रॉनिक कंडीशन का मार्कर है, इसलिए जैसे ल्यूकीमिया है, कैंसरस कंडीशन है, ये सब क्रॉनिक कंडीशन है, इन सब में इनकी वैल्यूज़ बढ़ी हुई दिखती है। या ऐसे इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर जैसे ट्यूबरक्लोसिस है, ये भी एक क्रॉनिक कंडीशन है, इनमें भी लिम्फोसाइट्स बढ़े हुए दिखते हैं। अगला जो ल्यूकोसाइट है वो है मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स की जो नॉर्मल वैल्यू है 2 से 10 परसेंट है। ये बढ़े हुए कहाँ दिखते हैं, क्रॉनिक इन्फेक्शन में या फिर कैंसर्स में, जो कि एक क्रॉनिक कंडीशंस है। अगला जो ल्यूकोसाइट्स है वो है इओसिनोफिल। इसकी नॉर्मल वैल्यू है 1 टू 6 परसेंट। ये कहाँ बढ़ा हुआ दिखता है, ये खासकर मार्कर है एलर्जी का। एलर्जिक कंडीशन में इओसिनोफिल्स की कंसंट्रेशन बढ़ी हुई दिखती है, इनकी मात्रा बढ़ी हुई दिखेगी। या पैरासाइट्स का इन्फेक्शन, या पेट, जैसे कि पैरासाइट्स पेट में कीड़े हैं, वॉर्म्स हैं, या ब्लड में कोई पैरासाइट्स हैं, उनकी वजह से इओसिनोफिल बढ़ा हुआ आता है। और एलर्जिक कंडीशन जैसे एस्थमेटिक कंडीशन है और कोई स्किन एलर्जी है, कोई रेस्पिरेटरी एलर्जी है, उस केसेस में भी इओसिनोफिल्स की मात्रा बढ़ी हुई दिखती है। और अगला है पांचवा बेसोफिल्स। इनकी जो नॉर्मल वैल्यू होती है लेस देन 2 परसेंट। बढ़े हुए कहाँ दिखते हैं, क्रॉनिक जो डिजीज़ होती है लाइक ल्यूकीमिया, यानी एक तरह का ब्लड कैंसर, उसमें बेसोफिल्स की मात्रा बढ़ी हुई दिखती है। तो ये है वाइट ब्लड सेल्स, पहला था रेड ब्लड सेल, दूसरा है वाइट ब्लड सेल। अब जो अगला थर्ड पार्ट है उसकी हम बात करते हैं, वो है प्लेटलेट्स। जो प्लेटलेट्स हैं उनका medical टर्म है थ्रोम्बोसाइट्स। जब बढ़ जाते हैं तो उनको थ्रोम्बोस हैं। जो प्लेटलेट्स हैं हमारे ब्लड में उनकी लाइफ कितनी है? सात से दस दिन। सात से दस दिन के बाद ये डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं हमारी बॉडी के द्वारा। काम क्या है इनका? ब्लीडिंग को प्रिवेंट करना। यानी अगर कहीं आपको चोट लग जाती है और वहाँ से खून बहता है, लेकिन थोड़ी देर बाद देखा है आपने कि खून बहना बंद हो जाता है, इसको बंद कौन करता है? ये प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स वहाँ आके प्लगिंग कर देते हैं और खून का रिसना बंद हो जाता है। अगर ये प्लेटलेट्स कम होंगे तो लगातार खून बहता रहेगा। तो इन प्लेटलेट्स की नॉर्मल वैल्यू क्या है? 1.5 टू 4 लैक्स पर डेसीलीटर, यानी एक डेसीलीटर में डेढ़ से चार लाख प्लेटलेट्स होते हैं। ये इनकी नॉर्मल वैल्यू है। कम कहाँ हो जाते हैं? कम होते हैं तो इनको थ्रोम्बोसाइटोपिनिया कहते हैं। कम कहाँ होते हैं? वायरल इन्फेक्शन में, या कोई मेडिकेशन ले रहे हैं जैसे कि ब्लड थिनर्स। अगर ब्लड थिनर्स चल रहा है तो ब्लड थिनर्स का काम ही है कि प्लेटलेट की जो फंक्शन है उनको कम करके फ्लूइड को, जो हमारा ब्लड है उसको लिक्विड मीडियम में बनाए रखना, अंदर थक्का नहीं जमने देना। अगर ये बढ़ जाएगा तो प्लेटलेट बढ़ जाएगा तो खून के थक्के जमने की आशंका बढ़ जाती है। तो अगर ब्लड थिनर्स चल रहे हैं तो उसमें भी प्लेटलेट की मात्रा कई बार कम भी हो जाती है। कीमोथेरेपी चल रही है या रेडिएशन थेरेपी चल रही है, रेडिएशंस भी बोन मैरो को भी डिस्ट्रॉय करते हैं और प्लेटलेट्स को भी डिस्ट्रॉय करके इनकी मात्रा को कम कर सकते हैं। और प्लेटलेट्स की मात्रा बढ़ी हुई कहाँ पे मिलती है? रिएक्टिव ब्लड लॉस, एकदम से ब्लड लॉस हो जाए तो ये बोन मैरो को मैसेज जाता है कि बॉडी में पेरिफेरल ब्लड में प्लेटलेट्स की कमी हो गई तो उसको बॉडी जो है बढ़ाती है। तो ये रिएक्टिव ब्लड लॉस है। कैंसरस कंडीशन में उसमें भी प्लेटलेट्स की मात्रा बढ़ी हुई दिखती है। इन्फेक्शंस में लाइक ट्यूबरक्लोसिस, उनमें भी प्लेटलेट्स की मात्रा बढ़ी हुई आ सकती है। इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ जैसे इन्फ्लेमेटरी बॉल डिजीज़ है, कनेक्टिव टिश्यू डिसऑर्डर्स हैं, उनमें भी इनकी मात्रा बढ़ी हुई दिखती है। अनीमिया या जिसका स्प्लीन, स्प्लीन जो है प्लीहा जो है उसको रिमूव कर दिया गया है, सर्जिकली निकाल दिया गया है, तो उस केस में भी प्लेटलेट की मात्रा ब्लड में ज़्यादा दिखती है, क्योंकि ज़्यादातर जो प्लेटलेट्स है ना काफ़ी मात्रा में हमारे स्प्लीन में स्टोर्ड रहता है। जब स्टोरेज वाला ऑर्गन ही हटा दिया तो सारे के सारे प्लेटलेट्स जो हैं ब्लड में मिलते हैं और उनकी मात्रा बढ़ी हुई आती है। तो ये रहा हमारे जो cbc में काउंट किए जाते हैं red blood cell, white blood cell और प्लेटलेट्स के बारे में। प्लाज्मा के हमने बात ही कर लिया कि प्लाज्मा वो लिक्विड है जिसमें ये रेड ब्लड सेल सस्पेंडेड रहते हैं। इसके बाद हमने बात की थी कि हीमोग्राम, हीमोग्राम हम जब ऑर्डर करते हैं तो उसमें cbc प्लस ईएसआर भी दर्शाया जाता है। तो ईएसआर जो है एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट होता है।
ईएसआर जो होता है ये इन्फ्लेमेशन से रिलेटेड होता है। कोई भी इन्फ्लेमेटरी कंडीशन में ईएसआर की वैल्यू बढ़ती है, जैसे कि ट्यूबरक्लोसिस, कोई ऑटो इम्यून डिजीज़ हो, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, ल्यूपस जो एक तकलीफ़ होती है, या कैंसर्स में, इनमें भी ईएसआर की वैल्यू बढ़ी हुई दिखती है। और प्रेगनेंसी भी एक ऐसी कंडीशन है जिसमें ईएसआर की मात्रा बढ़ी हुई दिखती है। तो ये हीमोग्राम में ईएसआर इंक्लूड किया जाता है। तो ये था आज cbc के बारे में। उम्मीद है अब जब आप अपनी cbc की रिपोर्ट देखेंगे तो कुछ ना कुछ उसमें आपको ज़रूर समझ आएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक पे। तब तक स्टे हेल्दी, थैंक यू।